हेलो नमस्कार साथियों, क्या आपको पता है एसडीएफ क्या होता है? एसडीएफ यानी STANDING DEPOSIT FACILITY। इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको रिवर्स रेपो रेट समझना पड़ेगा। रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? आरबीआई जिस ब्याज दर पर व्यापारिक बैंकों से ऋण लेती है या फिर आरबीआई जिस ब्याज दर पर व्यापारिक बैंकों की तरलता अपने पास रखती है और उसके बदले व्यापारिक बैंकों को कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज देती है, ठीक है, ये रिवर्स रेपो रेट है। अगर आरबीआई के पास गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ना हो तब, अब बाजार में अगर इन्फ्लेशन है यानी तरलता ज़्यादा है, तो तरलता कम करने के लिए आरबीआई को क्या करना पड़ेगा? सब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज नहीं है तो रिवर्स रेपो रेट के माध्यम से वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं कर सकता। तो ऐसी स्थिति में आरबीआई ने एक नया नाम लिया 2018 में, क्या? एसडीएफ। एसडीएफ क्या है? बिना बैंकों को गवर्नमेंट सिक्योरिटीज दिए उनसे डायरेक्ट पैसा एब्जॉर्ब करना, यही एसडीएफ है।